Good morning students. I am Priyanka from Happy Cambridge School. I am your EVS teacher. Today we will do lesson 5 book work. Answer in one word. Answer किसमें देना है? वन वर्ड में देना है। किसमें देना है सभी बच्चों को? वन वर्ड में आंसर देना है। First, can we see air? तो इसका आंसर क्या आएगा? नो। इसका आंसर क्या आएगा? नो। हम क्या है इसके अंदर क्वेश्चन में पूछा था क्या हम हवा को देख सकते हैं? तो नो। आंसर क्या है? नो। सेकंड क्वेश्चन है what is moving air called? जो हवा चलती है उसे हम क्या कहते हैं? विंड। क्या कहते हैं हम इसे? विंड। विंड की स्पेलिंग क्या है? W I N D wind. क्या कहते हैं? W I N D wind. Question B है बच्चों आपका, लुक एट द पिक्चर्स. इस पिक्चर्स को देखेंगे एंड राइट लिखेंगे what each child is doing, कि जो हर बच्चा है वो क्या कर रहा है। विच एक्शन हेल्प इन, ये जो एक्शन है हमें हेल्प करेंगे डिक्रीजिंग और इंक्रीजिंग द एयर पॉल्यूशन, कि इसके अंदर जो है एयर पॉल्यूशन डिक्रीज हो रहा है या इंक्रीज हो रहा है। डिक्रीज मतलब घट रहा है, इंक्रीज मतलब बढ़ रहा है। इसके अंदर हम ये देखेंगे। जैसे फर्स्ट पिक्चर है, इसके अंदर क्या कर रहा है कि ये जो बॉय है ये क्या है, पटाखे जला रहा है, रॉकेट जला रहा है। तो इससे हमारा क्या होता है, एयर पॉल्यूशन होता है, एयर पॉल्यूशन होता है। तो इसमें एयर पॉल्यूशन क्या हो रहा है, इंक्रीजिंग। तो इसमें क्या लिखेंगे, I N C R E A S I N G increasing. इसमें क्या हो रहा है, एयर पॉल्यूशन इंक्रीज हो रहा है। तो इधर सारे बच्चे लिखेंगे इंक्रीजिंग। नेक्स्ट पिक्चर में ये गर्ल जो है ये क्या लगा रही है, पौधा लगा रही है। पौधा लगाने से क्या है, एयर पोल्यूशन क्या होता है, इंक्रीज होता है या डिक्रीज होता है। पौधा लगाने से जो है हमारा एयर पोल्यूशन जो है डिक्रीज होता है। तो इसके अंदर हमारा एयर पोल्यूशन क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, घट रहा है। तो डिक्रीज की, डिक्रीजिंग की स्पेलिंग क्या है, D E C R E A S I N G decreasing. Decreasing की स्पेलिंग क्या है, D E C R E A S I N G decreasing. Next picture में हम देखेंगे ये बॉय क्या कर रहा है, बाईसाइकिल को चला रहा है। तो बाईसाइकिल चलाने से क्या होता है, एयर पोल्यूशन इंक्रीज होता है, डिक्रीज होता है। एयर पोल्यूशन क्या है, इससे डिक्रीज होता है। अगर ये इसकी जगह कार, बाइक या कुछ और यूज कर रहा होता तो उससे हम कह सकते थे कि इसमें से जो है धुआं निकल रहा है, ये एयर पोल्यूशन को इंक्रीज कर रहा है। लेकिन ये क्या है, अपना व्हीकल यूज कर रहा है, ये अपनी जो है बाईसाइकिल यूज कर रहा है, तो इसके अंदर क्या है, डिक्रीज हो रहा है। तो इधर लिखेंगे decreasing, D E C R E A S I N G decreasing, D E C R E A S I N G decreasing. Next क्या कर रहा है ये बच्चा जो है, क्या कर रहा है, लीव्स को जो है बर्न कर रहा है। लीव्स को क्या कर रहा है, जला रहा है। ये बॉय जो है लीव्स को जला रहा है। इससे हमारा क्या हो रहा है, एयर पोल्यूट हो रहा है। इससे हमारा एयर क्या हो रहा है, पॉल्यूट हो रहा है। तो इसके अंदर क्या हो रहा है, एयर पॉल्यूट हो रहा है, तो एयर क्या है, इंक्रीजिंग हो रहा है। जो तो इसमें हमारा क्या है? एयर पोल्यूशन इंक्रीजिंग हो रहा है। इंक्रीजिंग की स्पेलिंग क्या है? I N C R E A S I N G increasing. Next question है बच्चों हमारा, ये आपका है फिल इन द ब्लैंक्स. इसमें क्या है? फर्स्ट हमें दे रखा है pollution, second wind, third everywhere, fourth space. First है हमारा air dash that contains carbon dioxide is harmful to us. तो इसमें क्या आएगा? Pollution, P O double L U T I O N, pollution. इसके अंदर क्या आएगा? पॉल्यूशन। नेक्स्ट है dash also help in helps in drying cloth. क्या जो है हमारी हेल्प करती है कपड़े सुखाने में? तो इसके अंदर क्या आएगा? Wind, W I N D wind. आप जो है बच्चों कपड़े सुखाने जाते हो तो आपके वो कपड़े किससे सूखते हैं? हवा के द्वारा। हवा को हम क्या कहते हैं? Wind, W I N D wind. Next है एयर ऑक्यूपाइज डैश। हवा क्या है? क्या घेरती है? स्पेस। तो इधर क्या आएगा? S P A C E space. क्या आएगा? Space, S P A C E space. Next है आपका एयर इज प्रेजेंट डैश। हवा जो है प्रेजेंट कहाँ पर है? एवरीवेयर। हवा क्या है? हर जगह है। तो इधर क्या लिखेंगे? Everywhere. E V E R Y every, W H E R E where, everywhere. Air is present everywhere. हवा क्या है? हर जगह होती है। नेक्स्ट है आपका tick the right answer and cross the wrong answer. First आपका है air is mixture of many gases. हवा जो है कई तरह की गैसों का मिक्सचर है, तो ये क्या है? राइट। तो ये क्या है? राइट। तो यहाँ पे सही बच्चे राइट का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है air pollution is good for us. जो एयर पोल्यूशन जो है वो हमारे लिए अच्छा है, तो ये क्या है? रॉन्ग। एयर पोल्यूशन जो है हमारे लिए अच्छा नहीं है, तो इसमें क्रॉस का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है write T for true and F for false for the following statement. First है आपका air is a mixture of gases. हवा जो है कई तरह की गैसेस का मिक्सचर है, तो ये क्या है? ट्रू। तो यहाँ पे सभी बच्चे क्या लिखेंगे? टी लिखेंगे। नेक्स्ट है all living beings do not need air to live. All living beings को जो है जीवित रहने के लिए जो है हवा की जरूरत नहीं होती, तो ये क्या है? रॉन्ग। हमें क्या है? हवा की जरूरत होती है, तो ये क्या आएगा? फॉल्स। नेक्स्ट है आपका एयर ऑक्यूपाई स्पेस। हवा क्या है? जगह घेरती है, तो ये क्या है? ट्रू। यहाँ पे सभी बच्चे क्या लिखेंगे? ट्रू लिखेंगे। ये बच्चों आज हमने जो है आपका बुक वर्क रिवाइज करा है। सभी बच्चे जो है fill ups, true false, right wrong और ये जो वन वर्ड क्वेश्चन आंसर हैं इनको सभी बच्चे लर्न करेंगे। नेक्स्ट क्लास में मैं सभी बच्चों से इनको सुनूंगी। और जो बच्चे क्लास अटेंड नहीं करते हैं सभी बच्चे जो है क्लास अटेंड कीजिए। Thank you.